Hi guys, welcome back to fact tech 14। Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने ही fact Tec 14 के नोटिफिकेशन या अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम Unboxing करने वाले हैं Strauss Adjustable Hand Grip की। तो अब ये जो adjustable hand grip आप देख रहे हो ये थोड़ा सा अपडेटेड यानी कि अपग्रेडेड वर्जन है जो नॉर्मल adjustable hand grip मिलता है। अब वो कैसे, वो मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा। इसे खोलने से पहले इसकी पैकेजिंग और इसके जो थोड़े बहुत फीचर्स इस पैकेट पर लिखे हुए हैं वो हम देख लेते हैं। चलिए अब हम इसके पैकेजिंग को देख लेते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो ये adjustable hand grip आपको बिल्कुल इस तरह के एक ट्रांसपेरेंट पैकेट में मिलता है जिसे खोलना बहुत ही इजी है। पैकेट के सामने वाले पोर्शन में आपका adjustable hand grip है और पैकेट को अगर मैं पीछे करूं तो यहाँ पर इसके जो थोड़े बहुत फीचर्स हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। तो चलिए एक एक फीचर्स को हम देख लेते हैं। सबसे पहला है एडजस्टेबल टेंशन। तो आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि इस तरह के adjustable hand grip में आप खुद अपने हिसाब से प्रेशर या फिर वेट को सेट कर सकते हो। दूसरा है intelligent counter. अब ये क्या है वो मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताऊंगा। तीसरा है टीपीआर सॉफ्ट हैंड ग्रिप। तो ये जो ग्रिप आप देख रहे हो, यहां पर जो ग्रिप्स दिए गए हैं इसके ऊपर आपको एक रबर पैडिंग मिलता है जिससे जब आप इसे यूज करोगे तो आपको बहुत ही कंफर्टेबल महसूस होगा और बिल्कुल भी अनईजी फील नहीं होगा। लास्ट में है आपका बिल्ड्स हैंड स्ट्रेंथ। तो ये इसे अगर आप यूज करते हो तो आपके हाथों का कंप्लीट एक्सरसाइज हो जाएगा। आपका पाम जो है वो फ्रंट बैक दोनों मजबूत होगा, रिस्ट जो है वो भी मजबूत होगा और रिस्ट का साइज भी बढ़ेगा। इवन आपके जो फोर आर्म्स है वो भी मजबूत होंगे और लास्ट में आपके जो वेन्स है वो भी धीरे धीरे करके दिखना शुरू हो जाएंगे। तो चारों चीजें आपके हाथों का बिल्डअप ये कर देगा। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं और इसके कैसे यूज करते हैं वो हम देख लेते हैं। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं। तो आप बस इसे यहाँ पर इस तरह से दोनों हिस्सों को थोड़ा सा बस अलग कर लीजिए और फिर खींच लीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो ये है हमारा Strauss Adjustable Hand Grip. तो दिखने में तो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और आपको मैंने स्टार्टिंग में एक चीज कहा था कि ये जो adjustable hand grip है आपके नॉर्मल adjustable hand grip से थोड़ा सा अपडेटेड यानी कि अपग्रेडेड है। अब वो कैसे, वो मैं आपको दिखाता हूं। तो देखिए मेरे पास लेफ्ट हैंड में एक और adjustable hand grip है, ये भी स्ट्रॉस कंपनी का ही है लेकिन नॉर्मल वाला है। तो अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है वो हम देख लेते हैं।
तो सबसे पहले अगर हम साइज के हिसाब से देखें तो ये जो ब्लैक कलर का आपका अपग्रेडेड Adjustable Hand Grip है, इसका साइज थोड़ा सा बड़ा है compare to normal adjustable hand grips. मैं दोनों ही हैंड ग्रिप्स को साइड बाय साइड रख के आपको दिखाता हूं। तो जैसा आप देख सकते हो जो ब्लैक वाला है उसका साइज थोड़ा सा बड़ा है compare to normal adjustable hand grip. तो ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ है, यहाँ पर आपको जो स्प्रिंग मिलता है जो अपग्रेडेड में, उसका डायामीटर भी आप देखिए थोड़ा सा ज़्यादा है compare to normal adjustable hand grip. अब क्योंकि इसके स्प्रिंग का डायामीटर थोड़ा सा बड़ा है इसलिए इन दोनों में प्रेशर डिफरेंस भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए नॉर्मल वाले में आपको टेन किलो से फोर्टी किलो का प्रेशर मिलता है, लेकिन जो अपग्रेडेड है उसमें आपको टेन किलो से सिक्सटी किलो का प्रेशर मिलता है, यानी ट्वेंटी किलो ज्यादा प्रेशर आप इसमें यूज कर सकते हो। यानी अगर आप नॉर्मल वाले को कंप्लीटली फोर्टी किलो पर सेट करते हो तो आपके हाथों में फोर्टी किलो का प्रेशर आएगा, और अगर आप इसे कंप्लीटली फुल में सेट करते हो तो आपके हाथों में सिक्सटी किलो का प्रेशर आएगा। तो ट्वेंटी किलो का अपग्रेड आपको इसमें मिल जाता है। तीसरा है आपका जो मैंने स्टार्टिंग में कहा था इंटेलिजेंट काउंटर, जो कि आपका और कुछ नहीं बल्कि Reps Count है। देखिए इसमें आपको यहां पर कोई भी काउंटर का मशीन नहीं मिलता, लेकिन अपग्रेडेड में आपको यहां पर एक काउंटर मिल जाता है। अब ये कैसे काम करेगा, फॉर एग्जाम्पल आपने सोचा है कि आपको दोनों हाथों में चालीस Reps करने हैं, यानी बीस Reps बीस Reps, तो आपको और गिनने की कोई जरूरत नहीं है, आप बस इसे इस तरह से पकड़िए और इसे इस तरह से यूज कीजिए। तो जब आपका फ्रंट वाला ग्रिप यहां पर टच होगा इस बटन को, ऑटोमेटिकली आपका जो काउंटर है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। मैं कोशिश कर पा-, करता हूं आपको दिखा पाऊं। तो जैसा आप देखिए इस हाथ में मैं दस करता हूं, तो जैसा आप देख सकते हो जो काउंटर है वो मूव हो रहा है, तो आपको और गिनने की जरूरत नहीं है। तो जब ये दस हो जाए आपको पता चल जाएगा कि आपने इस हाथ में दस किया है, तो आप लेफ्ट को जाइए और इसमें भी आप दस कीजिए। तो देखिए यहां पर अभी बीस हो गया होगा। तो इसके हिसाब से आप इवनली दोनों हाथों में इक्वली Reps कर सकते हो। वापस से इसे अगर आपको जीरो में सेट करना है तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, नीचे आपको एक, आ, रोटेटर मिल जाता है, आपको बस इसे इस तरह से घुमाना है और इसे आप जीरो पर वापस सेट कर सकते हो। तो इसे हम इंटेलिजेंट काउंटर कहते हैं, जो आपका इस अपग्रेडेड वर्जन में है लेकिन आपका नॉर्मल Adjustable Hand Grip में नहीं दिया गया है। तो अब आप इसके प्रेशर को कैसे एडजस्ट करोगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर आपका मीटर दिया गया है टेन किलो से लेके सिक्सटी किलो तक। यहाँ पर सामने आपको एक नॉब मिलता है, अगर आप इसे इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो आपका जो वेट है वो कम होगा, अगर इसे इस तरह से आप क्लॉकवाइज घुमाओगे तो आपका जो वेट है वो ज़्यादा होगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे टेन किलो पर पहले सेट करते हैं, तो हम इसे पहले एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं। तो देखिए आप इसे इस तरह से घुमाना शुरू कीजिए और आप देखिएगा आपका जो स्प्रिंग है वो धीरे धीरे मूव होकर टेन किलो पर आ जाएगा।
तो इस हिसाब से ये देखिए 10 किलो पर आ गया है। तो अब आप इसे बहुत इजीली यूज कर पाओगे। सपोज आपको 10 किलो में 5 Reps करने, 1 2 3 4 5, तो यहां पर देखिए काउंटर में भी आपका 5 आ गया। तो आपको इसे वापस से जीरो करना है तो आप बस इसे इस तरह से रोटेट कीजिए और ये आपका जीरो हो जाएगा। सिमिलरली आप इसे 20, 30, 40, 50 कहीं पर भी सेट कर सकते हो। अब देखिए इसे हम मैक्सिमम पर सेट करते हैं। इसे मैं अभी इस तरह से क्लॉकवाइज घुमाता हूं। आप चाहें तो इसे बीच में रख सकते हो या फिर 60% पर रख सकते हो, 70% पर रख सकते हो या फिर पूरा का पूरा 60 किलो पर लेकर रख सकते हो। डिपेंड करता है आप कितना प्रेशर से करना चाहते हो। तो मैक्सिमम ये आपके हाथों को 60 किलो का प्रेशर प्रोवाइड करेगा, जो कि नॉर्मल Adjustable Hand Grip से 20 किलो ज्यादा है। तो जैसा आप देख सकते हो ये अभी यहां पर 60 किलो पर सेट हो चुका है। और थोड़ा सा घुमा लेते हैं तो, और उसके बाद ये नहीं घूमेगा और उसे ज्यादा घुमाने की भी जरूरत नहीं है। तो जैसा आप देख सकते हो 60 किलो। तो चलिए अब हम करते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो जैसा आप देख सकते हो यहां पर आपका जो काउंटर है वो भी 10 पर आ चुका है। सिमिलरली लेफ्ट हैंड पर भी आप 10 बार कीजिए। तो देखते हैं हो गया क्या 20। तो जैसा आप देख सकते हो यहां पर 20 नहीं हुआ है, 18 हुआ है, तो आपको 2 बार और करना है। तो अब देखिए यहां पर ये 20 हो चुका है। तो उस हिसाब से आप दोनों हाथों में इवनली इसे यूज कर पाओगे। तो चलिए अब हम इसे वापस से 0 पर सेट कर लेते हैं। तो आप इसे बस इस तरह से घुमाइए और ये आपका 0 पर जो है वो सेट हो गया। मेक श्योर कि ये जो बटन है वो इसके थ्रू प्रेस होना चाहिए। अगर आप ये प्रेस नहीं होता है तो आपका जो काउंटर है वो मूव नहीं करेगा, इसलिए आपको इसे पूरी तरह से इस तरह से यूज करना होगा, तो तभी आप इसे काउंटर को मूव कर पाओगे। अब इसके जो थोड़े बहुत डिफरेंट फीचर्स हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले इसका जो मटेरियल है वो आपका कंप्लीटली हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है और यहाँ पर आपको स्टील का स्प्रिंग दिया जाता है। यहाँ पर आपको रबर पैडिंग मिल जाएगा, जैसा आप देख सकते हो। रबर पैडिंग से फायदा क्या होगा, जब आप इसे यूज करोगे आपको बिल्कुल भी अनईजी महसूस नहीं होगा और बहुत कंफर्टेबली आप इसे यूज कर पाओगे अपने हाथों में। ये पहली चीज है। दूसरी चीज है, क्योंकि ये हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है इसलिए आपके दिमाग में एक चीज आ रहा होगा कि क्या ये लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। तो बता दूं ये बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग है, बशर्ते आप इसे अच्छे से यूज करो। मैं एक और चीज आपको दिखा देता हूं। तो जैसा आप देख सकते हो कुछ भी नहीं हुआ, बहुत ही मजबूत Hand grip है ये। तीसरी चीज, इसका जो प्राइस है वो आपका अप्रॉक्सीमेटली 200 रुपीज से 300 रुपीज यानी 200 से 300 रुपए के बीच में ही आएगा। हो सकता है इवन 200 से कम में भी ये आपको मिल जाए। ये दोनों जगहों पर आपको मिल जाएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन। ऑनलाइन आप कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट से इसे खरीद सकते हो, ऑफलाइन अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो कोई भी लोकल स्पोर्ट्स की दुकान पर आप चले जाइए और उसे बोलिए Adjustable Hand Grip है क्या, अगर होगा तो आप वहां से भी ले सकते हो। तो प्राइस एक बार जरूर देख लीजिएगा दोनों जगहों पर, जहां पर कम हो वहीं से ही आप इसे लीजिए।
आपको इसके डिफरेंट कलर्स भी मिल जाएंगे, जैसे ये कंप्लीट ब्लैक वाला आप देख रहे हो, या फिर इस तरह का black with orange padding, yellow padding, या फिर completely yellow colour, white colour, grey colour. तो जो भी कलर आपको चाहिए आप उसमें से चूज करके इस हैंड ग्रिप को खरीद सकते हो। दूसरी चीज, अगर आप इस हैंड ग्रिप को रेगुलरली यूज करते हो तो इसके बहुत सारे फायदे होंगे, जैसे आपका जो पाम है सामने वाला और बैक साइड दोनों ही बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा, रिस्ट जो है उसका साइज भी इंप्रूव होगा और रिस्ट मजबूत हो जाएगा। आपके जो फोर आर्म्स है वो भी देखिए किस तरह से मूव हो रहे हैं और ये मूव होते होते स्ट्रांग हो जाएंगे। एंड इवन आपके जो वेन्स है वो भी धीरे धीरे करके दिखना शुरू हो जाएंगे। तो कंप्लीट आपके हैंड का एक्सरसाइज इसमें हो जाएगा। तो गाइज ये है आपका स्ट्रॉस का adjustable hand grip. तो आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोस के साथ आपके सामने फिर आऊंगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.